नमस्कार, मैं दिव्या Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आठवीं पास बेरोजगारों के लिए Bihar के जिले में लग रहा job camp. Bihar में दो Corona मरीजों की हुई पुष्टि। शिक्षा विभाग ने शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण की काउंसलिंग की डेट की जारी। KK Pathak की दौरे की खबर सुनते ही पदाधिकारी हुए अलर्ट। सुनील गावस्कर ने संजू सैमसन को लेकर कही ये बात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आठवीं पास बेरोजगारों के लिए Bihar के जिले में लग रहा job camp. Bihar के बेरोजगार युवाओं के लिए बड़ी खबर है। दरअसल आठवीं पास बेरोजगारों के लिए Bihar के आरा में बड़े स्तर पर job camp लगाने की तैयारी की जा रही है। इस job camp में आठवीं से स्नातक पास बेरोजगार हिस्सा ले सकेंगे। इसके लिए आपको कल यानी तेईस दिसंबर को ग्यारह बजे से शाम तीन बजे तक आरा में सदर प्रखंड कार्यालय कैंपस में मौजूद जिला नियोजनालय कार्यालय में जाना होगा। इस job camp की जानकारी पदाधिकारी नूर एहसन के तरफ से सामने आई है। यहाँ एक सौ पचास सीटों पर आईसीआईसीआई फाउंडेशन पटना के लिए बहाली की जाएगी। इस बहाली में निजी क्षेत्र के कंपनी द्वारा सेल्स एग्जीक्यूटिव, टेक्निकल और होम हेल्थ एड के पदों पर की भर्ती की जाएंगी, जहां चयनित युवाओं को दस हजार रुपए से लेकर चौदह हजार रुपये प्रतिमाह वेतन के रूप में मिलेंगे। job camp में आने वाले आवेदकों को सलाह दी जाती है कि वे यहां अपने सभी जरूरी दस्तावेजों के साथ ही आए। यदि किसी प्रकार के दस्तावेज उनके पास नहीं रहे तो उन्हें इस job camp में बैठने की अनुमति नहीं मिलेगी, जिनमें रेज्यूमे, सर्टिफिकेट, सभी जरूरी सर्टिफिकेट की photocopy, passport size photo, address proof और आईडी प्रूफ, सभी पत्र की मूल कॉपी और अन्य जरूरी दस्तावेज काम में आ सकते हैं। job camp में शामिल होने वाले उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु सीमा अठारह वर्ष और अधिकतम आयु सीमा चालीस वर्ष होनी चाहिए। आतंकी हमले में Bihar के वीर बेटे हुए शहीद। जम्मू कश्मीर के राजौरी में आतंकी हमले की खबर सामने आई है। इसी आतंकी हमले में Bihar में नवादा के रहने वाले वीर बेटे चंदन कुमार भी शहीद हो गए। शहीद हुए इस जवान की खबर सुनते ही पूरे गांव में शोक पसर गया। शहीद हुए जवान के परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है। बता दें कि बीते ही दिनों इस आतंकी हमले के दौरान चार जवान शहीद हुए हैं और तीन जवान घायल। इनमें से एक Bihar के रहने वाले शहीद चंदन कुमार नवादा जिले के वारिसलीगंज थाना क्षेत्र के नारोमुरार गांव के रहने वाले हैं। इनके पिता का नाम मौलेश्वर सिंह है। इस आतंकी हमले को लेकर अब अधिकारियों द्वारा बताया गया है कि आतंकियों ने सेना की दो गाड़ियों पर हमला कर दिया। आतंकी घात लगाकर बैठे हुए थे। भारी हथियारों से लैस आतंकियों ने सेना के वाहनों पर अटैक कर दिया। वहीं दूसरे अधिकारी लेफ्टिनेंट कर्नल सुनील बर्तवाल द्वारा बताया गया कि आतंकियों की मौजूदगी के बारे में कड़ी खुफिया जानकारी के आधार पर बुधवार रात को पुंछ के थाना मंडी सूरनकोट क्षेत्र में धेरा की गली के सामान्य इलाके में एक संयुक्त तलाशी अभियान शुरू किया गया था। इसके बाद वहां मुठभेड़ शुरू हो गई। इक्कीस दिसंबर की दोपहर लगभग तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर ऑपरेशन साइट पर सेना के दो वाहन पहुंचे, जिस पर आतंकियों ने फायरिंग कर दी। इसके बाद सेना की तरफ से भी जवाबी कार्रवाई की गई। इस दौरान सेना के चार जवान शहीद हो गए, जबकि तीन जवान घायल बताए जा रहे हैं। इस वजह से सभी जिलों से शिक्षा विभाग ने मांगी B.Ed शिक्षकों की संख्या। जिला शिक्षा पदाधिकारियों से स्कूलों में कक्षा एक से पांचवीं तक पढ़ाने वाले B.Ed डिग्रीधारियों शिक्षकों की रिपोर्ट Bihar शिक्षा विभाग द्वारा मांगी गई है, जहां B.Ed शिक्षकों की संख्या कितनी होगी इसकी जानकारी इस रिपोर्ट में देनी होगी। बता दें कि पटना हाईकोर्ट द्वारा 6 दिसंबर को दिए गए निर्णय के तहत यह संख्या मांगी गई है। इसके लिए सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को शनिवार तक का समय प्राथमिक शिक्षा निदेशक मिथिलेश मिश्र द्वारा दिया गया है। चल रही खबरों के मुताबिक शिक्षा विभाग द्वारा B.Ed शिक्षकों को लेकर 6 दिसंबर को पटना हाईकोर्ट के आए फैसले पर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करने की तैयारी को लेकर मांगी गई है। वहीं आधिकारिक जानकारी के अनुसार जनसंख्या के प्रतिवेदन में B.Ed डिग्री धारकों की संख्या वर्ष वार मांगी गई है। Bihar की बेटी ने World Strength Lifting Championship में गोल्ड अपने नाम कर Bihar का बढ़ाया मान। दसवीं World Strength Lifting Championship 2023 Hyderabad में 18 से 21 दिसंबर तक आयोजित हुई। इस दौरान पटना के मसौरी की बेटी कृतिका राज भी भारतीय टीम में शामिल होकर अपने प्रतिभा का प्रदर्शन किया और चैंपियनशिप में कृतिका ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया। बता दें कि Bihar के छह खिलाड़ियों का चयन भारतीय टीम में हुआ था। उदयपुर में हुई इस राष्ट्रीय प्रतियोगिता के आधार पर इन खिलाड़ियों का चयन किया गया था। वहीं Bihar Strength Lifting संघ के सचिव मनोज कुमार ने भी बताया कि भारतीय टीम में Bihar के मसौरी की कृतिका राज ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। बता दें कि कृतिका ने अंडर 17 में विश्व रिकॉर्ड बनाते हुए एक सौ पैंसठ किलोग्राम का वजन उठाया था। Bihar में दो कोरोना मरीज की हुई पुष्टि। एक बार फिर से देश में कोरोना का खतरा मंडराने लगा है। अभी तक मामले देश के कई राज्यों से सामने आ रहे थे, लेकिन अब Bihar में भी कोरोना की दस्तक हो चुकी है। स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के अनुसार अब तक दो मरीजों को कोरोना संक्रमित पाया गया है। इनमें से एक मरीज केरल की यात्रा से वापस लौटे थे, वहीं दूसरा कोरोना संक्रमित व्यक्ति असम की यात्रा से वापस आया था। हालांकि अभी दोनों ही मरीजों को होम आइसोलेशन में रहने की सलाह दी गई है। हालांकि अभी तक इस बात की पुष्टि नहीं की जा सकी कि दोनों ही संक्रमित मरीज कोरोना के नए सब वेरिएंट जे एन एक से संक्रमित है या नहीं। KK Pathak के दौरे की खबर सुनते ही पदाधिकारी हुए अलर्ट। KK Pathak इन दिनों लगातार Bihar के शिक्षा व्यवस्था में सुधार के कई प्रयास कर रहे हैं। इसके लिए वे लगातार स्कूल संस्थानों का निरीक्षण भी करते नजर आ रहे हैं। अब इसी कड़ी में यह खबर सामने आई है कि आज KK Pathak Bettiah के बाद मोतिहारी का दौरा कर सकते हैं। ऐसे में सभी बीईओ अधिकारी अलर्ट होते नजर आ रहे हैं। डीओ द्वारा भी KK Pathak के आने को लेकर सुगौली, बंजरिया, पहाड़पुर, अरेराज, हरिसिद्धि और तुरकौलिया को जरूरी दिशा निर्देश जारी कर अलर्ट किया गया है। इस दिन BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट हो सकता है जारी। 15 दिसंबर को शांतिपूर्ण तरीके से Bihar लोक सेवा आयोग यानी BPSC द्वारा आयोजित शिक्षक भर्ती परीक्षा का दूसरा चरण पूरा हो गया। अब अभ्यर्थी इस परीक्षा के परिणाम और नियुक्ति का इंतजार कर रहे हैं। तो बता दें कि इस परीक्षा परिणाम को घोषित करने की तैयारी भी शुरू हो चुकी है। दरअसल संभावना जताई गई है कि दूसरे चरण के विद्यालय अध्यापकों के परीक्षा परिणाम आज देर रात तक निकलना शुरू हो जाएंगे। मिली जानकारी के अनुसार बीते ही दिनों उसके ओएमआर के स्कैनिंग का काम भी पूरा कर लिया गया था। अब काउंसलिंग की तैयारी में शिक्षा विभाग जुट चुका है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 25 दिसंबर से शुरू कर दिए जाएंगे।
शिक्षा विभाग इसके लिए अलग से शेड्यूल जारी करेगा। पहली बार Ganga के बीचों बीच क्रूज पर Christmas सेलिब्रेट करेंगे पर्यटक। Bihar में पर्यटन विभाग Christmas को लेकर तैयारियों में लग चुका है। बता दें कि Christmas के इस अवसर पर पटना के जनार्दन घाट पर लगे क्रूज शिप को Christmas के थीम पर सजाया जा रहा। इस बार लोग पटना में Ganga नदी के लहरों के बीचों बीच अपने Christmas पार्टी को एंजॉय कर सकेंगे। ऐसा पहली बार हो रहा जब लोग क्रूज पर Ganga के बीचों बीच Christmas को सेलिब्रेट करते नजर आएंगे। इस फेस्टिवल को लेकर पहली बार सेलिब्रेशन पैकेज आया है। जो भी इस क्रूज के पटना के बीचों बीच Christmas सेलिब्रेट करना चाहते हैं वे इसका टिकट ले सकते हैं। इस Christmas पार्टी के दौरान क्रूज पर कई रंग बिरंगे लाइट्स रहेंगे। साथ ही DJ night, games, cake cutting, dinner, mocktail party और रैंप वॉक जैसे कई एक्टिविटीज देखने को मिलेंगे। इसका आयोजन 24 और 25 दिसंबर को देखने को मिलेगा। इसमें प्रति व्यक्ति शुल्क पंद्रह सौ रुपये रहेंगे, तो वहीं पाँच साल से कम उम्र के बच्चों के लिए शुल्क नहीं लिए जाएंगे। हालांकि जो बच्चे पाँच साल से बारह साल के बीच होंगे उनसे उनके लिए सात सौ पचास रुपये शुल्क रहेंगे। बता दें कि इस क्रूज में लगभग 200 लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई है। शिक्षा विभाग ने शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण की काउंसलिंग की डेट की जारी। शिक्षा विभाग द्वारा Bihar शिक्षक भर्ती चरण दो की काउंसलिंग के कार्यक्रम को लेकर डेट शीट जारी की जा चुकी है। कार्यक्रम के अनुसार 25 दिसंबर को पहले चरण के पूरक और 26 दिसंबर से दूसरे चरण के सफल अभ्यर्थियों की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की जाएगी। कार्यक्रम के अनुसार 26 दिसंबर 2023 से ट्री टू पॉइंट ओ मध्य विद्यालय तक के सभी विषय की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। वहीं 27 दिसंबर 2023 से ट्री टू पॉइंट ओ माध्यमिक तक के सभी विषय की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। आगे 28 दिसंबर 2023 से ट्री टू पॉइंट ओ उच्च माध्यमिक तक के सभी विषय की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू होनी है। तो 30 दिसंबर 2023 से ट्री टू पॉइंट ओ प्राथमिक तक के सभी विषय की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। Bihar में इस जगह पर पहली बार खुलेगा अंतर्राष्ट्रीय होटल। बढ़ते पर्यटकों की संख्या को लेकर यहां उनके स्वागत के लिए खास इंतजाम भी किए जा रहे हैं। कई रिजॉर्ट और होटलों की संख्या में भी बढ़ोतरी की जा रही। अब इसी कड़ी में खबर आई है कि अमेरिका के भी एक मशहूर इन्वेस्टर Bihar में शानदार होटल खोलेंगे। बता दें कि इस कंपनी का नाम हयात है, जो Bihar में हयात होटल खोलने की तैयारी कर रहा, जिससे Bihar को एक और हाईटेक और लग्जरी सुविधा के साथ होटल मिलने वाले हैं। बता दें कि अभी तक पूरे भारत में इस कंपनी ने महज नौ होटल ही खोले हैं। अब इसमें Bihar भी शामिल होने वाला है। इस होटल में चौहत्तर रूम रहेंगे। साथ ही इसमें रेस्टोरेंट, गैलरी और कैफे आदि की सुविधा भी देखने को मिलेगी। अमेरिका के इस होटल कंपनी हयात अपना ब्रांच गया में खोलने वाली है। गया टूरिज्म के मामले में तेजी से बढ़ोतरी करता नजर आ रहा। इस होटल के बीचों बीच एक लाइब्रेरी लाउंज की सुविधा भी की जाएगी। Bihar में इस अंतर्राष्ट्रीय होटल के खुलने के कई निवेशकों का ध्यान भी Bihar की तरफ आकर्षित होगा। KK पाठक के इस निर्देश पर Bihar राज्यपाल ने जताई नाराजगी। Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने Bihar में विश्वविद्यालय शिक्षकों की नियुक्ति एजेंसी के माध्यम से किए जाने पर नाराजगी जताई है। उन्होंने कहा है कि यह गलत परंपरा की शुरुआत है। सरकार ने किस आधार पर एजेंसी के माध्यम से शिक्षकों की नियुक्ति का प्रावधान किया है, इसकी जानकारी मुझे नहीं है।
एजेंसी से नियुक्ति होने से कुछ चंद लोगों को ही फायदा होगा। बता दें कि एजेंसी के माध्यम से शिक्षा विभाग के सचिव ने सभी विश्वविद्यालयों को पत्र भेजकर शिक्षकों के खाली पदों को भरने की बात कही थी। इस पर राज्यपाल ने कहा कि उच्च शिक्षा के स्तर में गिरावट होगी। Bihar को शिक्षा के क्षेत्र में अग्रणी बनाने को लेकर वह प्रतिबद्ध हैं और नई शिक्षा नीति के लागू होने से सकारात्मक असर भी साफ दिखाई पड़ रहा है। इस दौरान उन्होंने सीनेट सदस्यों के सक्रिय भागीदारी की तारीफ करते हुए कहा कि इस विवि के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए सभी का सहयोग जरूरी है। साल में दो बैठक विश्वविद्यालय में अकेडमिक और बजट की होनी चाहिए। Bihar के इन प्रमुख स्टेशनों से अयोध्या के लिए चलेंगी ट्रेनें। अयोध्या में राम मंदिर लगभग बनकर तैयार हो चुका है। अब मंदिर के उद्घाटन की तैयारी जोरों शोरों से की जा रही। अब इसी कड़ी में श्रद्धालुओं को अयोध्या में रामलला के दर्शन के लिए कई स्पेशल ट्रेनें रेलवे द्वारा चलाए जाने की तैयारी है। बता दें कि राम मंदिर का उद्घाटन 22 जनवरी को होगा, लेकिन 15 जनवरी के आसपास लोग अयोध्या पहुंचना शुरू कर देंगे। पटना से अयोध्या जाने के लिए भी ट्रेनों में बुकिंग की मांग में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिल रही। ऐसे में मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक 18 जोड़ी ट्रेनें अयोध्या से Bihar के प्रमुख स्टेशनों के लिए रेलवे 15 से 25 जनवरी के बीच चला सकता है। Bihar के इन प्रमुख स्टेशनों में पटना, दानापुर, गया, भागलपुर, हाजीपुर, मुजफ्फरपुर और दरभंगा व अन्य स्टेशन शामिल हैं। ये स्पेशल ट्रेनें अयोध्या और उसके आसपास के स्टेशनों के लिए चलाई जाएंगी। इंडिया गठबंधन बैठक पर जदयू सांसद सुनील कुमार पिंटू के बयान पर ललन सिंह का पलटवार। सदन में आसन के अपमान के आरोप में अब तक 141 सांसदों को संसद की सुरक्षा में चूक को लेकर हंगामे के दौरान सस्पेंड किया गया है। अब इस मामले को लेकर जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि देश में लोकतंत्र नहीं बचा है। विपक्ष के सांसदों की एक ही मांग है कि संसद में जो दो लोग घुस आए थे, आखिर सुरक्षा में कहां चूक हुई। देश के गृह मंत्री अमित शाह इस पर सदन में बयान दे और इस पर चर्चा भी होनी चाहिए। अमित शाह विपक्ष के सवाल का जवाब दें, क्योंकि इस देश का आईबी और रॉ उनके ही नियंत्रण में है। वहीं सुनील कुमार पिंटू द्वारा इंडिया बैठक को लेकर दिए गए तीखे बयान पर भी ललन सिंह ने पलटवार किया है। उन्होंने कहा है कि सुनील कुमार पिंटू रास्ते पर हैं। एक बार बहुत पहले हमने मजाक में पूछा था कि कब तक यहाँ टिकेंगे, तब उन्होंने कहा था कि 2024 तक टिक जाएंगे। अब तो 2024 नजदीक आ रहा, तो वे रास्ते पर चल रहे हैं। सुशील मोदी ने इंडिया गठबंधन को बताया मरा हुआ हाथी। इंडिया गठबंधन को लेकर राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि इंडी गठबंधन में सब कुछ बिगड़ चुका है, हाथी मर चुका है, लेकिन लालू प्रसाद और ललन सिंह उसमें जान फूंकने की कोशिश करने के लिए झूठ सच का सहारा ले रहे हैं। आगे उन्होंने कहा कि जदयू भले ही नीतीश कुमार की नाराजगी पर लीपा पोती कर रहा, लेकिन मुख्यमंत्री का नाराज होना स्वाभाविक है। उनको कन्वेनर या प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित करने की बात बार-बार कही जा रही है। पोस्टर लगवाए गए, बयान दिलवाए गए और गठबंधन की शीर्ष बैठक में कोई नाम लेने वाला भी नहीं था। आगे उन्होंने सवाल खड़े करते हुए कहा कि डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और राजद प्रमुख लालू प्रसाद उस बैठक में क्या केवल केजरीवाल और ममता दीदी के आगे सर हिलाकर हामी भरने का मौन समर्थन करने गए थे?
जिस तेजस्वी यादव को नीतीश कुमार ने दो बार डिप्टी सीएम बनाकर हैसियत से बड़ा नेता बनाया और फिर अपना उत्तराधिकारी भी घोषित कर दिया, यदि उन्होंने भी गठबंधन के संयोजक या प्रधानमंत्री उम्मीदवार के रूप में नीतीश कुमार का नाम नहीं लिया, तब इससे नीतीश के रोष और क्षोभ की गंभीरता समझी जा सकती है। सुनील गावस्कर ने संजू सैमसन को लेकर कही ये बात। अभी हाल में ही सुनील गावस्कर ने स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत के दौरान भारत के स्टार संजू सैमसन को लेकर बयान दिया है। दरअसल उन्होंने यह बयान उनके इंटरनेशनल क्रिकेट में पहले शतक को लेकर दिया। उन्होंने अपने इस बयान के दौरान संजू सैमसन के तारीफों के पुल बांधे। उन्होंने कहा कि इस पारी में मेरे लिए सबसे खास उनका शॉट सिलेक्शन रहा। इससे पहले भी देखा गया है कि वह मैच में अच्छी शुरुआत के बावजूद आउट हो गए हैं, लेकिन आज उन्होंने कोई गलती नहीं की और उनकी नजरें शतक की ओर थी। आगे उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि संजू के बल्ले से निकला ये पहला वनडे शतक उनके कैरियर को बदल देगा। सबसे पहला तो इस शतक की वजह से उन्हें ज़्यादा मौके मिलेंगे। दूसरा, मुझे लगता है कि वह भी खुद पर अधिक विश्वास करने लगेंगे कि वह इस स्तर के हैं। कभी-कभी आप जानते हैं कि आप वहन हैं, लेकिन किस्मत आपका साथ नहीं देती और इसी तरह की चीज़ें होती हैं। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है सादुल्लाह पल्लवी, राजकिशोर महतो, एमडी साकिर हुसैन, हलेश्वर कुमार, ऋषिकेश शाह, रंजीत मिश्रा, धीरज कुमार, रमन कुमार, बाबूलाल मरांडी, संजय गिरी, शिवम कुमार पटेल, कुमार कौशल सिंह, बिट्टू कुमार, मनोज सिंधु। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच खेले गए वनडे सीरीज में किस खिलाड़ी का प्रदर्शन बेहतरीन रहा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।